Hello, good morning viewers, welcome to back my channel. Gulab jamun की ऐसी रेसिपी जो इंस्टेंट मिक्सर से बनके तैयार हुई है और बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार होती है ये रेसिपी। इस रेसिपी को लेके थोड़ी सी क्वेरीज है कि इससे gulab jamun टूटते हैं, तलते तलते ही फूट जाते हैं, चाशनी जो होती है वो अंदर तक जाती तो है पर वो बहुत ज़्यादा चली जाती है और उठाते उठाते ही gulab jamun टूट जाता है। ये थोड़ी सी क्वेरीज है, आप स्टेप बाय स्टेप इस रेसिपी को फॉलो कीजिएगा, आपकी gulab jamun कभी टूटेंगे फूटेंगे नहीं। इंस्टेंट मिक्स मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाता है और बहुत जल्दी से 40 के आसपास gulab jamun बनके तैयार होते हैं। बहुत ही फ्लफ़ी से और स्पंज gulab jamun बनके तैयार होते हैं और ये रेसिपी अक्सर त्योहारों पे बनकर तैयार की जाती है। खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। हमने सबसे बनानी है पहले चाशनी। चाशनी बनाने का सही मेज़रमेंट ये होता है कि जितनी भी हमने चीनी ली है, मान लीजिए आपने एक कटोरी चीनी लिया है तो डेढ़ कटोरी हमने पानी लेना है, एक गिलास चीनी लिया है तो डेढ़ गिलास पानी लेना है। ये एक सटीक मेज़रमेंट है चाशनी बनाने का gulab jamun के लिए। यहाँ हमें एक तार दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, नॉर्मल सी बना के तैयार करनी है। हमने यहाँ डालना है पिंच से भी कम फूड कलर, इससे क्या है मार्केट वाला टच आएगा और थोड़ा सा इलायची भी उकलते हुए पानी में मिला देना चाशनी बनाते वक्त। इसे बहुत अच्छा gulab jamun बनके तैयार होंगे और जो चाशनी का कलर है ना वो बिल्कुल मार्केट वाला टच देगा। तो इस तरीके से चाशनी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर पे आसानी से बन जाती है। यहाँ हमने लिया है राजनंदन gulab jamun, 200 ग्राम का पैकेट है और ये इंस्टेंट मिक्स है। इससे बहुत जल्दी से gulab jamun बनके तैयार हो जाते हैं, मार्केट में बहुत इजीली अवेलेबल है ये। इस तरीके से पैकेट को खाली कर लीजिएगा। यहाँ पर हमने पानी नहीं मिलाना होता है। अगर आप पानी मिलाते हैं तो हल्का गर्म सा पानी मिलाएं, कुनकुना सा, और जो दूध है वो भी हमने कुनकुना सा यूज़ करना है। एकदम से दूध हमने नहीं मिलाना है, थोड़ा थोड़ा सा मेज़र करके दूध मिलाना है और थोड़ा सा मुलायम आटा गूँथ के तैयार करना है। यहाँ पर क्या होगा कि आप एकदम से दूध मिला देंगे तो भी दिक्कत है, क्योंकि इसमें कुछ एक्स्ट्रा हम ऐड नहीं कर सकते, और कम मिलाने से कोई दिक्कत नहीं होगी, आप थोड़ा-थोड़ा मिला सकते हैं। एकदम से नहीं मिलाना है और इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना होता है, ये इंस्टेंटली बनकर तैयार हो जाता है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी है देखने में या खाने में, तो आप ज़रूर इसे कमेंट करके हमें बताइएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और इस वीडियो को एक लाइक तो बनता है। इस तरीके से हमने सख्त आटा गूंद के तैयार कर लेना है। जैसे जैसे टाइम पड़ेगा ये मुलायम होता जाएगा और आप अगर मुलायम आटा गूंदते हैं तो क्या होगा कि gulab jamun अंदर से बहुत ज़्यादा नाजुक बन जाते हैं। तो इसके आटे को लगाते वक्त ध्यान रखें कि आपने जो आटा लगाना है वो थोड़ा सख्त लगाना होता है। बहुत सारे क्या करते हैं, बहुत मुलायम आटा लगा लेते हैं क्योंकि बहुत ही स्पंजी सा रहता है, इंस्टेंट मिक्स है। जैसे ही हम तेल में या घी में फ्राई करेंगे तो ये जितना साइज़ होता है ना उससे डबल हो जाता है। तो मेरा तो मानना है कि यहाँ पे आप मुलायम आटा ना लगाएं क्योंकि पहले से ही बहुत स्पंजी रहता है। यहाँ पर आप थोड़ा सा खोल के देखिएगा, अगर इसमें इस तरीके से दरारें दिख रही हैं आपको आटे में, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा दूध मिलाने की और नीड है। और आपने क्या करना है, आटा थोड़ा सा इस तरीके से सख्त लगाना है और इस आटे को पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए कपड़े से ढक के या बर्तन से ढक के रख देना है। इस तरीके से पाँच मिनट बाद में आटा नरम हो जाएगा, जैसे हम गेहूं का आटा लगाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। और इसके हम यहाँ पर करेंगे चाकू की मदद से दो टुकड़े, एक बेच को हम पहले फ्राई करेंगे और दूसरे बेच को बाद में फ्राई करेंगे। यहाँ पर ध्यान देने बात ये है कि जो आटा हमने एक बेच का जो अभी हम लोई बनाए या gulab jamun बन के तैयार करने वाले हैं और दूसरे आटे को हमें ढक के रखना है। जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा इसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगा और इसी से हमारे gulab jamun फटते हैं। तो ध्यान रखिएगा कि जो दूसरे आटे की लोई है उसे ढक के ज़रूर रख दें। हमने यहाँ पर बराबर हिस्से में gulab jamun की लोइयाँ बनाकर हल्के हाथों से गोल गोल लोइयाँ बना के तैयार कर लेनी है। ये बनाते ही हमने डायरेक्ट घी में फ्राई करना है, वेट नहीं करना है कि हम पाँच दस मिनट बाद में करें, नहीं, डायरेक्ट ही बनाना है। यहाँ पे घी को अच्छे से गर्म कर लीजिएगा और मीडियम फ्लेम पर पहले हम दो gulab jamun फ्राई करके देखेंगे कि ये अच्छे से बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं। तो आप पहले दो gulab jamun हमेशा डाल के देखिएगा और जो पलटा या झारा है उसे कंटिन्यू चलाते रहिएगा। इससे क्या है, पूरे gulab jamun में गोल्डन कलर सा आएगा और तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर मन चाहे कलर में आप इसे फ्राई कर लीजिएगा। आपको इस कलर में अगर पसंद है gulab jamun तो निकाल लीजिएगा और थोड़ा सा डार्क पसंद है तो इस तरीके से थोड़ा सा डार्क कर लीजिएगा। हमें थोड़ा सा डार्क कलर पसंद है तो हम थोड़ा सा डार्क कर रहे हैं। आपको हल्का पसंद है तो पहले ही निकाल लीजिएगा, पर ध्यान रखिए कि इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएं, हाई फ्लेम पर नहीं पकाएं। हाई फ्लेम पर यह जल जाएगा, बाहर से तो पका हुआ दिखेगा पर अंदर से थोड़ा सा कच्चा पक्का रह सकता है। तो ध्यान रखिए कि आप इसे बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर पकाएं। यहाँ पे दो gulab jamun हमने फ्राई कर रहे हैं, ये बिल्कुल टूटे फूटे नहीं है। इस तरीके से हमने स्टैंड करके चाशनी में डालते जाना है। इसके पीछे पीछे हमने बाकी gulab jamun को फ्राई कर लेना है। जो साइज़ में हमने बनाए थे उससे देखिए ये फ्राई करते ही डबल होने लग जाते हैं और जैसे चाशनी में डालेंगे ना तो ये और बड़े होते जाएंगे। तो इंस्टेंट मिक्सर का यही है कि आप जो gulab jamun की लोइयाँ या gulab jamun की गोटियाँ बनाएंगे वो छोटी बनाएं, एकदम से बड़ी बड़ी ना बनाएं। ये फ्राई करते वक्त और जैसे ही चाशनी में जाएगी बड़ी बड़ी साइज़ में होती जाती है, तो थोड़ा सा छोटा छोटा सा बनाएं। इस तरीके से झारे से घुमाते रहें ताकि गोल्डन कलर ना पूरे इसमें आ जाए। और आपको अगर इसे करने में दिक्कत आती है तो संसी की मदद ले लीजिएगा और इस तरीके से कड़छी से संसी से इसे हिलाइएगा, इससे भी गोल्डन कलर अच्छे से आ जाता है और ये इंस्टेंटली बनकर तैयार हो जाते हैं। चाशनी में अच्छे से डिप कर लीजिएगा और कम से कम एक घंटे के लिए रख दीजिएगा, इसे ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। और गर्मा गर्म इसे सर्व कीजिएगा। देखने के लिए धन्यवाद।